सुहागिन स्त्रियों ने गुरुवार की सुबह अपने सुहाग की दीर घायू के लिए वट अमावस्या पर बरगद के व्रिक्ष की पूजा अर्चना की सुला शुहागिनों ने कच्चे सूथ के धागे से परिक्रमा करते हुए उसे बट व्रिक्ष पर लपेटा और पूजा की साथ ही सावित्री वसत्यवान समेत अपने इश्ट देव को मनाया विद्वानों के अनुसार इस पर्व को मृत्यू पर पतिवरत धर्म की विजय का पर भी कहा जाता है पताते चलें कि जैश्ट महीने की अमावस्या को ही बर अमावस्या के नाम से जाना जाता है तरहसल इस दिन बरगत के पेड़ की पूजा होती है इसलिए इसे बर अमावस्या भी कहा जाता है इस दिन महीलाएं पती की लंबी आयू के लिए वट सावित्री वरत रखती है इसके अलावा इस दिन शनी जयन्ती भी मनाई जाती है धर्मिक मान्यताओं के अनुसार इस अमावस्या के दिन ही सावित्री के पती सत्यवान को प्राण दान मिला था कहते हैं तभी से इस अमावस्या का महत्व बढ़ता चला गया बर अमावस्या के दिन सभी सुहागन महीलाएं वरत रखती हैं और 16 श्रिंगार कर बरगद के पेड़ की पूजा करती हैं. मान्यता है इस वरत को करने से पती को लंबी आयू की प्राप्ती होती है. पौरानिक कथा के अनुसार बर अमावस्या के दिन ही सावित्री ने यमराज से अपने मृत्पती सत्यवान के प्राण वापस ले लिये थे. इसी कारण ऐसी मान्यता चली आ रही है कि जो भी स्त्री इस दिन सच्चे मन से वरत करती है उसके पती पर कभी कोई संकट नहीं आता. पर अमावस्या के दिन महिलाएं बरगद के पेड़ के नीचे सावित्री सत्यवान वा अन्य इश्टदेवों का पूजन करती हैं. मान्यता है ऐसा करने से महिलाओं को सुख़द और संपन दामपत्य जीवन का वर्दान प्राप्त होता है. वहीं दूसरी और वैग्यानिक मतानुसार बरगद और पीपल के व्रिक्ष सरवाधिक प्राणवायू आक्सीजन प्रदान करते हैं और यही वह वज़ा है कि हमारे पूर्वज प्रकृति की पूजा करते रहे हैं. इसलिए परियावरन संडक्षन के लिए भी इस दिवस को महत्वपून माना जाता है.